Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो ये हमारी scorpio n का Z4 petrol manual variant आपके सामने खड़ा हुआ है। आज इस वीडियो में आपको जो पिछले वीडियो मैंने आपसे कहा था स्टोरी शेयर करने के लिए, ये गाड़ी आपकी चार महीने में पूरे छः बार सर्विस सेंटर जा चुकी है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ भाई सही बात है, इसमें थोड़ा सा
क्या दिक्कत आती है भाई कि इसको आप छः बार सर्विस सेंटर ले जा चुके हैं?
इसमें चूहे की थोड़ा सा नीचे से मैटिंग नहीं हुआ है और वो नीचे हाँ पैडिंग नहीं है और नीचे से चूहे चले जाते हैं और वायरिंग को ख़राब कर देते हैं, इस वजह से
पैडिंग नहीं है ना नीचे, बहुत ज़्यादा भाई वायरिंग की इस गाड़ी में दिक्कत है। तो ये आपकी चार महीने में छः बार सिर्फ और सिर्फ वायरिंग के लिए ही आपकी शोरूम के चक्कर लगा चुकी है।
बहुत ज़्यादा दिक्कत है भाई। नीचे दिखा सकते हैं आप।
रुकिए मैं आपको नीचे से दिखाता हूँ। इधर तो देखिए आपको पैडिंग देखने के लिए मिल जाती है, जो फॉर्च्यूनर में लोग कहते हैं आपको देखने के लिए नहीं मिलती, लेकिन इस गाड़ी में मिल जाती है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे नीचे से है। नीचे यहाँ पे सॉफ्ट सा कपड़ा आपको दिख रहा होगा, तो ये सॉफ्ट सा कपड़ा है, उसके पीछे काफ़ी ज़्यादा स्पेस है और उसकी वजह से चूहे वहाँ से घुस जाते हैं। रुकिए मैं अगर पॉसिबल हो तो आपको दिखाऊँ। यहाँ से दिख तो नहीं रहा है, लेकिन ये जो पैडिंग है अभी मैं आपको बोनट खोल के दिखाऊंगा तब आप देखेंगे। तो उसकी वजह से क्या होता है, चूहे बार बार इसका तार काट देते हैं ना भाई। यही समस्या आपकी गाड़ी में बन रही है ना।
हाँ यस जी जी
और वो मेन तार भी काटते हैं, ये पीछे वाला, ये जो आपको पार्किंग लाइट और सेंसर का तार है पूरा, इसको वो लोग काट देते हैं। और अगर उसकी वायरिंग के कॉस्ट की बात करें तो अगर पूरी वायरिंग असेंबली यहाँ से वहाँ तक चेंज हो तो उसका कॉस्ट आपको पंद्रह हज़ार रुपये का पड़ जाता है। और सर्विस, हाँ, और उसके बाद से आपका इतनी जगह इस गाड़ी में कट लग चुके हैं कि पिछली बार जब हम लोग इसको लेके गए फिर उसके लिए, तो आपका शोरूम वालों ने वहाँ पे सिग्नेचर कराया कि आपकी गाड़ी में अगर फ्यूचर में उस वायरिंग की वजह से कहीं शॉर्ट सर्किट होता है तो उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है।
बहुत ज़्यादा भाई, सर्विस चार्ज भी मांगने पड़ जाते हैं।
तो यही है पूरा इस गाड़ी के साथ मैटर। आपको मैं दिखाता हूँ मेन प्रॉब्लम इस गाड़ी में है कहाँ पे ना भाई। यही सब समस्या मैं जो बोल रहा हूँ यही ना है।
हाँ भाई हाँ भाई
चलिए इसका बोनट खोलते हैं पहले, फिर आपको दिखाते हैं। रुकिए रुकिए, कैमरा पकड़िए। तो ये इसका इंजन है, आपका पेट्रोल इंजन वर्टिकल में ऐसे खड़ा हुआ है। मेन समस्या देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपकी पूरी खाली स्पेस रह जाती है, देख रहे हैं पूरी यहाँ पे जो खाली स्पेस रहती है वो हर गाड़ी में रहती है, एयर इंटैक्ट लेकिन काफ़ी है, इतना बहुत ज़्यादा है।
पूरे चूहे के लिए इतना काफ़ी है भाई।
और यही स्पेस जो रहती है इसी में से चूहे आते हैं। और कई बार नीचे की जो पैडिंग है उसमें भी आपको देखिए, इस समय भी अगर चूहों की मैं अगर आपको दिखाऊं तो वहाँ पे आपको उनके वेस्ट मटेरियल पड़े हुए मिल जाते हैं। यहाँ पे भी आप अगर देखिए तो यहाँ पे भी अपना वो अवशेष छोड़ के गए हैं। तो यही मेन प्रॉब्लम इस गाड़ी में वायरिंग की बन रही है। उसके अलावा भाई आपको कोई गाड़ी में दिक्कत आपको लगती है?
और तो कोई दिक्कत नहीं लगती भाई, बस मैं यही कहना चाहूँगा नीचे से इसको
इसको रुकिए बंद कर देते हैं, उठाइए उसको ऊपर नीचे नीचे लाके छोड़ दिएगा।
यही इसकी मेन प्रॉब्लम एक गाड़ी में बन रही है वायरिंग को लेके। इसके अलावा आपको ये गाड़ी अच्छी है, आपको पेट्रोल के अंदर ये आपको आराम से 11-12 का एवरेज दे देती है, सिटी ड्राइविंग में 6-7 का एवरेज देने देखने के लिए मिल जाता है।
बहुत स्मूथ चलती है भाई,
स्मूथ काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड एकदम इंजन है, आपको बिल्कुल इंजन की नॉइस अंदर आपको सुनने के लिए नहीं मिलती है। तो यही एक मेन प्रॉब्लम है scorpio n के साथ। अगर मेरा सजेशन रहेगा कि अगर आप scorpio n लेना है तो इंजन प्रोटेक्शन किट जो नीचे से लगता है वो आप लगवा लीजिएगा। उसका आपको प्राइस थोड़ा ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, लेकिन वो अगर आप लगवा लेंगे सेफ्टी के लिए काफ़ी सही हो जाता है।
सेफ्टी के लिए सही है भाई। कम से कम छः महीने में चार बार सर्विस सेंटर नहीं दौड़ना होगा।
हाँ भाई ये बात सही है। चलिए तो मेरा यही था एक छोटा सा वीडियो इसके बारे में। आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, वीडियो देखने के लिए यहाँ तक बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और किसी एक और इन्फॉर्मेशनल वीडियो में।